नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Facebook Page Delete kaise kare. जी हाँ, अगर आप फेसबुक पर बहुत सारे पेज बनाए हैं तो आप हमेशा के लिए अपना पेज डिलीट कर सकते हैं सिर्फ दो मिनट में। तो आपको ये वीडियो पूरा वॉच किए रहना है। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने फेसबुक पर। तो हम अपना फेसबुक ओपन कर लेते हैं। तो जैसे आप ओपन कर लेंगे फिर आपको सबसे ऊपर आपकी प्रोफाइल दिख जाएगी या थ्री डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक एरो दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप जो भी पेज डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना। तो हम लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसे आप लॉगिन कर लेंगे फिर आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। तो जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको सबसे ऊपर पेज सेटिंग, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। तो जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक्सेस एंड कंट्रोल का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंट्रोल पर क्लिक कर देंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं डिलीट और डीएक्टिवेट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे, डीएक्टिवेट पेज और डिलीट पेज। तो आपको डिलीट पेज पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको कोई भी एक रीज़न दे देना कि आप अपना फेसबुक पेज क्यों डिलीट करना चाहते हैं। तो हम कोई सा एक रीज़न यहाँ पर दे देते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर कोई भी एक रीज़न दे देना, फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। तो जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू कर देना। तो हम कंटिन्यू कर देते हैं।
तो जैसे आप कंटिन्यू कर देंगे यहाँ पर, फिर आपको अपने फेसबुक का पासवर्ड यहाँ पर डाल देना। जी हाँ, तो हम अपने फेसबुक का यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। तो जैसे आप डाल देंगे फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे फिर यहाँ पर आपको डिलीट और आपका यूज़र नेम दिख जाएगा और पेज। फिर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका यूज़र नेम शो हो जाएगा। जैसे आप डिलीट पेज पर क्लिक कर देंगे तो ये पेज आपका परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो हम डिलीट पेज पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा पेज डिलीट हो गया। तो आप समझ गए होंगे कि आपको अपना फेसबुक पेज कैसे डिलीट करना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो हमें Instagram पर यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, मेरी आईडी यहाँ पर शो हो रही है। जी हाँ, तो आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो आपको लाते रहते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।